स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Samsung A10s या फिर किसी भी सैमसंग मोबाइल पर आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पे मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स और कंप्लीट सेटिंग यहाँ पर करके बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों कॉल रिकॉर्डिंग के रिगार्डिंग पर आपको क्या क्या सेटिंग करने को मिलेगा, क्या क्या सेटिंग दोस्तों अवेलेबल है आपके सैमसंग के फ़ोन पे, तो यहाँ पर दोस्तों इसी वीडियो के अंदर पे सब कुछ हम चेक कर लेंगे, ठीक है। सब कुछ यहाँ पर दोस्तों हम चेक करोगे तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेटिंग भी मैं आपको करके बताऊंगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली जो है वीडियो पूरा देखना होगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, bell icon को क्लिक कर दीजिए। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम वीडियो को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यदि आपका जो यहाँ पर सैमसंग फ़ोन है उसमें आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग करना चाहते हैं तो आप जाइए अपने डायलर पर, ठीक है, कॉलिंग पर आप जाइए। उसके बाद दोस्तों आपको ऊपर थ्री लाइन्स पे क्लिक करना है, यानी कि थ्री डॉट में आपको क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करना है सेटिंग पर। तो सेटिंग पर जाते ही दोस्तों आपको यहाँ पर शो करेगा कॉल रिकॉर्डिंग्स, तो आप यहाँ पर जाइए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाएगा ऑटो रिकॉर्डिंग्स, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जाना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कन्फर्म करना होगा तो आपका ऑटो रिकॉर्डिंग हो जाएगा, ठीक है। ऑल नंबर के लिए यहाँ पे सेट है। तो उसके बाद दोस्तों आप जब इसके ऊपर में टैप करते हैं, ठीक है, ऑटो रिकॉर्डिंग के ऊपर में, तो उसके बाद दोस्तों आपको ऑल नंबर रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन मिल जाते हैं। सेलेक्ट अनसेफ नंबर, ठीक है, यानी कि अननोन नंबर रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है। यदि कोई आपको अननोन नंबर से फ़ोन करते हैं तो उसका रिकॉर्ड ऑन हो जाएगा। उसके बाद सेलेक्टेड नंबर, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों ऑटो रिकॉर्ड नंबर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। कॉन्टैक्ट पर जाइए और दोस्तों यहाँ पर नंबर को ऐड कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों स्पेसिफिक नम-, स्पेसिफिक नंबर को ही आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब ऑप्शन आपको यहाँ पर करने को मिल जाते हैं। तो आपका जो यहाँ पर रिकॉर्डेड कॉल है वो आप देख सकते हैं, ठीक है, आपका रिकॉर्डिंग लिस्ट। तो आप दोस्तों यहाँ पर जाके देख सकते हैं आपका फाइल मैनेजर पे, ठीक है, आपका जो भी रिकॉर्डिंग लिस्ट है। तो यही सब सेटिंग दोस्तों आपको यहाँ पर ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर इसके रिगार्डिंग पे जो भी सेटिंग्स है मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर दोस्तों आप सिंपली जो है रिकॉर्डिंग कॉल का ऑप्शन देख सकते हैं, ठीक है। Receive notification after calls are recorded. तो यहाँ पर दोस्तों आपको जब भी आप जब भी किसी के साथ बात करते हैं और आपका फ़ोन रिकॉर्ड हो जाता है, आपका कॉलिंग रिकॉर्ड हो जाता है, तो उसके बाद कॉल ख़त्म हो जाने के बाद दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि आपका फ़ोन रिकॉर्ड हो चुका है, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों ये सब आपको सेटिंग मिल जाते हैं। तो यदि आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको कंप्लीट सॉल्यूशन यानी कि कंप्लीट सेटिंग यहाँ पर बता दिया है। तो आप यहाँ पर प्रोसेस को फॉलो कर लीजिए, आपका कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग आप खुद से कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.